हेलो दोस्तों, राधे राधे, नमस्ते, प्रणाम। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ आप सब स्वस्थ होंगे और बहुत बहुत अच्छे होंगे। ईश्वर आप सब लोगों को हमेशा स्वस्थ रखे, मस्त रखे और आप सब अपने जीवन में यूँ ही आगे बढ़ते रहें, तरक्की करते रहें, यही ईश्वर से प्रार्थना है हमारी। तो हो चुकी है आज के सुबह की शुरुआत और हमारे सभी प्यारे प्यारे दोस्तों को हमारा यानी शिवानी का प्यार भरा गुड मॉर्निंग, सुप्रभात। तो आ गई हूँ मैं रसोई में और आज बना रही हूँ मैं मैगी। तो ना मैगी ऐसे बना रही हूँ जैसे ना चाउमीन बनाई जाती है, पहले उबाल ले रही हूँ उसके बाद बनाऊँगी। रोज़ रोज़ बस वही पोहा, उपमा और ऐसे ही बना बना के थोड़ा आज सोचा कुछ बना लेती हूँ। और तो देखा ना तो मैगी पड़ी थी तो मैंने वो आज बना लिया है। और यहाँ पर मैगी को उबाल के और छान के रख दिया है। जो छन्नी होती है ना डलिया, उसी में उबाल के रख दिया तो पानी अच्छे से निकल गया है। और यहाँ पर प्याज और मिर्च डाल दिया है। पहले हींग और जीरा डाला है क्योंकि हमारे यहाँ हींग सब लोग ज़्यादा खाते हैं। आप लोग पहले ही आप लोगों को मैंने बताया है। और थोड़ी सी डाल दिया है हल्दी, अब डाल दिए हैं टमाटर। और ये जो टमाटर थोड़ी देर पकने के बाद फिर डाल दिया है पत्ता गोभी, जो थोड़ा सा रखा था मैंने वही डाल दिया है। और डाल देंगे इसमें नमक, जो कि फिर अच्छे से पक जाएगी। नमक डाल दो तो सब्जियाँ जल्दी पक जाती हैं और अच्छे से पक जाती हैं। और ये है मैगी मसाला जो कि पैकेट्स में निकला है। और ना सत्तर ग्राम वाली जो पैकेट होती है वही पूरा एक है, तो उससे हो जाता है हमारे घर में। तो ये देख लीजिए मैगी भी अच्छे से हो गई है। और ये देख लीजिए एक एक हो गया है, अच्छे से छान के रख दिया था पानी से धुल के, और ये बढ़िया से हो गई हैं। अभी चलिए इनको मिक्स कर देती हूँ। और मैंने ज़्यादा कुछ नहीं डाला है, आ, मतलब आप अगर सोया सॉस, विनेगर वगैरह डालोगे तो इसका कलर चेंज हो जाएगा, टेस्ट भी थोड़ा चेंज हो जाएगा अगर आप वो डालेंगे। मैंने थोड़ा सा बस टमाटो सॉस डाला है क्योंकि वही हमारे घर में था तो वही मैंने डाला है, किसी ने डाला है और किसी ने ही नहीं डाला है। और ये है हमारा प्लेट, तो आ जाइए आप लोग भी खा लीजिए आके। और ये है शाम का वीडियो। तो सुबह जो रहता है दोपहर में मतलब वो मैंने नहीं बनाया है, और शाम को जो शाम को जो बना रहे हैं वो आपके साथ शेयर कर रहे हैं। तो यहाँ पर बना रही हूँ मैं मूंग को दाल, मूंग की दाल है जो उसको फूलने की रख दिया था दोपहर में, अभी पीस लिया है। और इसमें हींग और नमक का मतलब पेस्ट बना के, जो दाल पीस के बस पकौड़े छोटे छोटे से बना के निकाल लेंगे इसको। और आप लोग वीडियो में पूरा बने रहिएगा, देखिए हमारी सब्ज़ी कैसे बनती है, तो आप लोग भी ट्राई करिएगा, है ना। तो यहाँ पर ना हमने वो निकाल लिए हैं जो सारे पकौड़े हैं, और यहाँ पे हींग और जीरा का तड़का लगा देते हैं। थोड़ा सा इसमें तेल ज़रूरत पड़ता है क्योंकि ना पकौड़े वाली है ना, पहले से इतना तेल हो गया है, इसलिए अभी डाल देते हैं। थोड़ी सी दाल बचा के रखी थी मूंग की, तो इसको डाल देते हैं और इसको अच्छे से भून लेंगे, मतलब ऐसे अलग-अलग हो जाएगी ना भूनते भूनते, तभी समझ लो हमारी अच्छे से भुन गई है और खुशबू भी बढ़िया आने लगती है।
और इसको जब तक चलाएँगे, जब तक अच्छे से भुन नहीं जाएगी। अगर आप ऐसे चलाना छोड़ दोगे तो चिपक जाएगी इसमें, फिर ना बेकार हो जाएगा सारा तो इसको चलाना पड़ेगा। तो अभी मैं चला लेती हूँ फटाफट से। और ये देख लीजिए लगभग भुन ही गई है हमारी दाल। और मैं ज़्यादा जैसे वीडियो शूट करते तो बहुत सारा लंबा हो जाता है वीडियो, इसलिए मैंने काट काट के एडिटिंग करा है। तो ये देख लीजिए ऐसे करना है आपको तो हो गया है हमारा। और अब इसको निकाल लेते हैं बाहर। और इसमें फिर थोड़ा सा सरसों का ऑयल डालेंगे और इसको ना थोड़ा सा जो प्याज रख प्याज रहता है और लहसुन रहता है उसको दरदरा पीस लिया है और ज़्यादा नहीं डाला है मसाला मतलब थोड़ा सा ही डाला है और, और मिर्च और जो सारे मसाले रहते हैं धनिया मिर्च और गरम मसाला जो सारे रहते हैं वो पेस्ट घोल बना के हम लोग डाल देंगे इसमें। और जब मसाला अच्छे से भुन जाएगा ना तो ये दाल इसमें डाल के और अच्छे से इसको चलाएँगे, सारा मिक्स कर देंगे अच्छे से। ये देख लीजिए मैंने डाल, दाल को डाल दिया है और बस फटाफट से इसको ऐसे चला देंगे। मसाला तो भुन ही गया है और अब इसमें डाल देंगे पानी जैसे आपको रखना है, जैसे कि पतला खाना है तो पतला और गाढ़ा खाना है तो गाढ़ा मतलब ग्रेवी ऐसे बनाना है। तो ये देख लीजिए हमारा थोड़ी देर के बाद इसमें उबाल आ गया था और हमारे यहाँ ऐसे ही रखा गया है क्योंकि ज़्यादा पतला खाते हैं हमारे यहाँ पर। और अभी जो पकौड़े डाले, बनाए थे अभी वो डाल दिए हैं, सब्ज़ी हमारी बनके तैयार हो गई है। तो ये देख लीजिए सब्ज़ी और इसको आप लोगों के यहाँ क्या कहते हैं आप लोग कमेंट्स में बताइएगा। हमारे यहाँ इसको करेल की सब्ज़ी बोला जाता है। तो यहाँ पर अभी मैं सेक ले रही हूँ रोटियाँ। और पता नहीं पहले के ज़माने में ना खेतों से लाते थे मूंग के फले, हरे वाले, जो जो ना हरी रहती हैं, उसी को पीस के बनाया जाता था तो अच्छा लगता था। और जो ये दाल रहती है ना, इसको फुला के ऐसे बनाते हैं, ऐसे ही उसको ही बनाया जाता था। और अभी यहाँ पे मैं सेक रही हूँ रोटियाँ और इधर रख दिए हैं मैंने थोड़े से चावल। तो ये कह रहे थे कि शाम को थोड़े से चावल बना लो। वैसे शाम को हमारे यहाँ चावल नहीं बनाए जाते हैं, सुबह ही बनाए जाते हैं, वो भी बहुत कम बनाए जाते हैं। लेकिन हमें ना चावल बहुत ज़्यादा पसंद है। अगर मुझे चावल ना मिले तो ऐसा लगता है कि आज मैंने खाना नहीं खाया है। तो चलिए यहाँ पर हमारी सेक ली हैं हमने सारी रोटियाँ और लगा दिया है थाली। चलिए अभी दे के आते हैं। ये रो रहे थे तो इनको गोद में ले लिया है। इसके बाद गैस वगैरह सारा साफ़ करके और यहाँ पर चावल को फुला दिया था। तो इसको अच्छे से धुल के और कुकर में डाल दिया है और पानी डाल देंगे। इसमें थोड़ा सा ज़्यादा डालेंगे क्योंकि मैं बनाने जा रही हूँ खीर, जो कि आज शरद पूर्णिमा है ना तो इसलिए आज खीर बना रही हूँ और इसमें थोड़ा सा पानी ज़्यादा डालेंगे। हाँ हमारे यहाँ ना ऐसे खीर बनाई जाती है और जो हमारी मम्मी है मायके में, वो हमारे वहाँ दूसरी तरीके से बनाई जाती है और जो हमारी ये सासू माँ है यहाँ पर दूसरी तरीके से बनाई जाती है। तो ऐसे ही मैं बना रही हूँ तो जल्दी भी बन जाती है ऐसे कुकर में। तो चलिए सीटी आ गई है।
और खोल के देख लेते हैं कि कैसे चावल हमारे पके हैं और इधर थोड़े से ड्राई फ्रूट भी काट के रख दिए हैं। और ये देख लीजिए, ऐसा रखना है आपको, अच्छे से चावल गल गए हैं और अभी डालेंगे इसमें दूध। तो दोस्तों, आप लोगों के यहाँ शरद पूर्णिमा कब मनाई गई है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। हमारे यहाँ 16 तारीख को मनाई गई है और ये वीडियो आपके पास 17 तारीख को पहुँचेगा। तो लगभग वही ग्यारह, साढ़े ग्यारह बजे तक मैं डाल दूँगी इसको। तो प्लीज़ वीडियो आप लोग पूरा देखिएगा और कमेंट्स में भी बताइएगा कि आप लोगों के यहाँ शरद पूर्णिमा कब मनाई गई है। अभी डाल देती हूँ यहाँ पर। हम्म, चीनी है और थोड़ी सी इलायची चार पाँच थे वो भी मैंने पीस लिया है, पाउडर बना दिया है और इसको अभी अच्छे से चलाते रहेंगे। अभी डाल दिया है ड्राई फ्रूट। इसके बाद भी खीर को मैंने थोड़ी देर ऐसे बराबर चलाते रहेंगे तो बढ़िया सा जो रहता है ना, जिसको एक मांड टाइप का बोलते हैं ना, वो निकल के बाहर आ जाता है। एकदम से बढ़िया खीर बन के तैयार हो गई है हमारी। ये देख लीजिए मैं चला रही हूँ बराबर। वीडियो मैंने स्किप कर दिया है थोड़ा थोड़ा, अगर ऐसे ज़्यादा बनाते तो बहुत सारा लंबा हो जाता है वीडियो, फिर आप लोग भी बोर हो जाते हैं देखते देखते। और ये देख लीजिए बढ़िया खीर हमारी बनके तैयार हो गई है। और यहाँ पर मैंने अलग से बर्तन में निकाल के रख दिया है, डाल दिया है तुलसी का पत्ता जो रहता है वो डाल दिया है और थोड़ी सी अलग से कटोरी में निकाल के रख दी है, उसमें भी तुलसी का पत्ता लगा के और अभी मैंने मंदिर में चढ़ा दिया है, भगवान को भोग मतलब लगा दिया है। और ये खीर है ना थोड़ी सी ठंडी हो जाएगी, फिर ऊपर इसको छत पे अभी टांगने जाएँगे। और इधर जो ये खीर है कटोरी में, इसको चलिए अभी भगवान को भोग लगा के आ जाते हैं। अभी हम लोग पहुँच गए हैं छत पे और यहाँ पर हमने अपना तार बाँध के उसी में रख दिया है खीर। और ये देख लीजिए चंद्रमा भी इतना गोल बढ़िया सा निकला है। तो आप लोग बताइएगा कमेंट्स बॉक्स में कैसा लग रहा है। तो दोस्तों इसी के साथ आप सब लोगों से लेते हैं विदा, मिलते हैं आप सब लोगों से एक और वीडियो में। तब तक के लिए आप सबको हमारा प्यार भरा नमस्कार और आप सबको शरद पूर्णिमा की ढेर सारी शुभकामनाएं। और दोस्तों इस पेड़ के बारे में थोड़ा सा आप लोगों को बता देती हूँ, क्योंकि मैं हर वीडियो में ये जो पेड़ है उसको मैं शेयर करती हूँ। ये ये ना हर सिंगार का पौधा है जो कि हमारे पड़ोस में है, उन्होंने अपने नीचे लगाया और ये हमारे छत पे आ गया है, तो बहुत ढेर सारे फूल मिल जाते हैं पूजा करने के लिए।
तो
चलिए दोस्तों, राधे राधे।